So hello students, welcome to my YouTube channel Math Mavens. I am sumit bansal. Last lecture में मोनोटोनिक functions जो है हमने डेफिनेशन उसकी देखी, कुछ एग्जांपल्स हमने देखे, मैथमेटिकल उसका जो, अ, लिखने का जो एक्सप्रेशन था, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन, वो हमने देखा कि कैसे हम उसे प्रूव कर सकते हैं, टेक्निक हमने सीखी। ठीक है, तो अब जो नया टॉपिक है Realanalysis का, मेन हमारा जहाँ से हम शुरू करने वाले हैं वो है limit, जैसा कि मैंने बताया था। तो लेक्चर 5 है ये, limit शुरू करेंगे। तो टॉपिक हमारा क्या है, हेडिंग क्या है, limit of a function of one variable at a point. आप देख सकते हो ये मैंने अलग से अंडरलाइन की है कुछ टर्म्स कि हम बात किसकी कर रहे हैं, limit की। किसकी limit निकाल रहे हैं, एक फंक्शन की। ठीक है, ध्यान देना, यहाँ sequence या series की limit की बात नहीं हो रही है, हम बात कर रहे हैं किसी फंक्शन की limit फाइंड करने के लिए। ठीक है, ऑल्दो sequence भी एक फंक्शन ही है, बट अभी के लिए हम देख रहे हैं limit of a function of one variable. ठीक है, अभी वन वेरिएबल में limit निकालना सीखेंगे, फिर टू वेरिएबल में जाएंगे, फिर एन वेरिएबल में जाएंगे, जैसा कि मैंने बताया, और किसी एक पॉइंट पर हम निकाल रहे हैं। ठीक है, सो कहने का मतलब क्या हो गया, लिखना चाहें अगर हम इसका, अ, सिंबॉलिक फॉर्म लिखना चाहें तो हम फाइंड कर रहे हैं limit x tending to a, किसी ए पॉइंट पर हम limit निकाल रहे हैं और किसकी निकाल रहे हैं, किसी फंक्शन की। ठीक है ना, तो f x lim x tending to a, इसे पढ़ सकते हो एक्स अप्रोचेस टू ए या फिर एक्स टेंडिंग टू ए। तो जैसा कि मैंने डेफिनेशन में लिखा है, डेफिनेशन क्या है, एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन जो है इसकी वो पढ़ेंगे हम फिलहाल। ठीक है, एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन पिक्चर में आएंगे। अब ये एप्सिलॉन और डेल्टा क्या होते हैं इनकी बात कर लेते हैं। तो देखो कुछ भी नहीं है, जो एप्सिलॉन और डेल्टा होता है ये हमारे पास कोई पॉजिटिव नंबर्स होते हैं। ठीक है, इसे आप एज ए डिस्टेंस समझ सकते हो कि यहाँ हम डिस्टेंस ले रहे हैं स्मॉल, स्मॉल डिस्टेंस के लिए मैं यूज़ करना चाहता हूँ epsilon and delta, that's it. बहुत ही छोटे नंबर होंगे ये, ज़ीरो के करीब होंगे, ज़ीरो से बड़े हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसको आप मान लो कोई टेन रेज टू टेन आप कुछ भी ले सकते हो, होने को हो सकते हैं, बट अभी के लिए जैसे हम देखेंगे, जब मैं नेबरहुड की बात करूंगा तब आपको समझ में आएगा कि इस एप्सिलॉन डेल्टा को हम स्मॉल डिस्टेंस क्यों बोल रहे हैं। ठीक है, तो डेफिनेशन शुरू करते हैं। डेफिनेशन में क्या है, कुछ मैंने चीज़ें हाईलाइट कर दी है, जैसा कि आप देख सकते हो जो मेन पार्ट है इसमें डेफिनेशन का। So let f be a function defined in the deleted neighbourhood of a point. अब ये क्या है, deleted neighbourhood of a point क्या होता है, सबसे पहले हम समझेंगे नेबरहुड क्या है ये। ठीक है, एन बी डी, इसे आप नेबरहुड बोलेंगे, स्मॉल में मैंने लिखा है N B D short form. तो नेबरहुड क्या होता है, देखो कोई भी पॉइंट होता है ए, मान लो ये आपकी रियल लाइन है, ठीक है, यहाँ पर एक पॉइंट है, अगर ए नहीं समझ में आता आपको तो कुछ और पॉइंट ले लो। सपोज आपका यहाँ पर वन है तो यहाँ पर क्या होगा, ज़ीरो होगा, यहाँ पर क्या होगा, टू होगा, यहाँ पर क्या होगा, थ्री बाई टू होगा, यहाँ पर क्या होगा, वन बाई टू होगा, ठीक है। तो इस वन के अंदर हमने क्या कर दिया, अगर हाफ ऐड कर दिया और वन में से हाफ क्या कर दिया, माइनस कर दिया, ठीक है। तो वन का नेबरहुड क्या बन जाएगा, वन माइनस हाफ और वन प्लस हाफ। तो ये क्या है, वन का नेबरहुड है, वन इसमें बिलोंग कर रहा है, इसमें है क्लियरली वन, वन से हाफ माइनस कर दिया यानी कि यहाँ चले गए, वन में हाफ ऐड कर दिया यानी यहाँ चले गए। तो ये जो इंटरवल हमारा बन गया ये इसका वन का क्या है, नेबरहुड है। सिमिलर वे में ए हमारा कोई पॉइंट है रियल लाइन पे, इसमें हमने डेल्टा ऐड कर दिया, डेल्टा माइनस कर दिया, तो ये जो पॉइंट होगा ये आपका क्या होगा, ए प्लस डेल्टा, और ये जो पॉइंट है ये आपका क्या होगा, ए माइनस डेल्टा। तो जब इसकी बात करेंगे तो ये क्या होगा, ए का नेबरहुड होगा। तो ए का नेबरहुड यहाँ से क्या पता चल गया आपको, ए माइनस डेल्टा और ए प्लस डेल्टा, और ए इसमें क्लियरली बिलोंग भी कर रहा है, इसके बीच में आएगा ए, नॉर्मल सी बात है, है ना। सो ए यहाँ पर होगा, तो ये क्या कहलाता है, नेबरहुड। अब डिलीटेड नेबरहुड का क्या मतलब है, हमारी जो टर्म है वो क्या है, डिलीटेड नेबरहुड। तो सिंपल सी बात है, जिसका नेबरहुड फाइंड करना है उसको डिलीट कर दो उस इंटरवल में से। जैसे कि ए का नेबरहुड पहले बताओ, तो ए का नेबरहुड क्या होगा, ये होगा, इसमें से डिलीट करना है ए को, तो इसको माइनस कर दो, किसमें, ए से, ठीक है। इसमें से हमने ए को माइनस कर दिया, तो अब जो भी एक्स इसमें बिलोंग करेंगे वो आपके एलिमेंट जो होंगे ए के अलावा बाकी एलिमेंट होंगे इस नेबरहुड के, ठीक है। तो ये जो नेबरहुड बन गया ये कैसा बन गया, डिलीटेड नेबरहुड ऑफ ए बन गया, डिलीटेड नेबरहुड ऑफ ए, यानी कि ए के सारे पॉइंट हम ले रहे हैं ए के अलावा नेबरहुड में से। So deleted neighbourhood of a point, then there exist L. अब इस एल को हम क्या बोलेंगे, not there exist, then real number L is said to be limit of f. तो इस एल को हम क्या बोलेंगे, limit बोलेंगे फंक्शन की, कब, जब x अप्रोचेस टू ए और x tending to a if and only if. अब यहाँ से हमारी डेफिनेशन शुरू होती है जिसको हम एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन कहते हैं। क्या है वो, कि for any epsilon there exist a positive number delta. अब ये जो डेल्टा है वो किसी हर एप्सिलॉन के लिए अलग अलग हमें मिलेगा, तो फॉर ईच एप्सिलॉन, कोई भी एप्सिलॉन आप दोगे तो एक डेल्टा हम ऐसा दे पाएंगे जो कि डिपेंड करेगा एप्सिलॉन पे, इसलिए यहाँ पर इसको एप्सिलॉन और यहाँ डेल्टा भी लिख सकते हो नीचे, ठीक है, ताकि पता चले कि ये जो डेल्टा है वो डिपेंड कर रहा है किस पे, एप्सिलॉन पे डेल्टा डिपेंड कर रहा है, ठीक है। दोनों पॉजिटिव होंगे ऑब्वियसली, इस प्रकार से होंगे सच दैट कि इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है एफ एक्स माइनस एल का मोड हमने लिया है, मोड का मतलब क्या होता है, डिस्टेंस। सो एफ एक्स और एल के बीच का जो डिस्टेंस है वो एप्सिलॉन से कम होगा, कब, when ever x minus a का जो डिस्टेंस है वो डेल्टा से कम होगा, ज़ीरो से तो ऑब्वियसली बड़ा ही होता ही है मोड फंक्शन जो है हमारा। तो कहने का मतलब देखो क्या है बेसिकली यहाँ पर हमारा कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर दोबारा डेफिनेशन लिखता हूँ। कहने का मतलब ये है कि for any for any epsilon greater than zero there exist delta greater than zero such that, इस प्रकार से मिलेगा सच दैट कि अगर एफ ऑफ एक्स और एल के बीच का डिस्टेंस एप्साइलन से कम है, कब होगा, when ever x minus a जो है वो आपका लेस देन होगा डेल्टा से। अब इसका मतलब क्या हुआ, जो एक्सप्रेशन है वो आप क्या लिखते हो, देखो एक्सप्रेशन में आप क्या लिखते हो, limit f of x is equals to L, कब, एक्स टेंडिंग टू ए, यानी कि जब एक्स अप्रोच करता है ए पर तो एफ ऑफ एक्स आपका कहाँ अप्रोच करता है, एल पर, यानी कि जब इन दोनों के बीच का डिस्टेंस जो है, डिस्टेंस निकालना होता है किसी भी दो पॉइंट के बीच का तो ऐसे ही निकलेगा, तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस जब बहुत ही स्मॉल है यानी कि डेल्टा से कम है, तब एफ ऑफ एक्स का डिस्टेंस क्या होगा, एल के साथ एप्साइलन से कम होगा। और ये डेल्टा और एप्साइलन के बीच में क्या रिलेशन है कि हर एप्साइलन के लिए हम एक डेल्टा देना चाहते हैं ऐसा, तो जो डेल्टा है हमारा वो एप्साइलन पे तो ऑब्वियसली डिपेंड कर रहा है, यानी हर एप्साइलन के लिए हमें एक डेल्टा ढूंढ के देना है कि ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाए। ठीक है, अब इसे अगर नेबरहुड की फॉर्म में लिखना चाहें तो भी हम लिख सकते हैं। कैसे, आपको पता है अगर mod x less than a होता है, ठीक है, यहाँ मैं रिकॉल करवा रहा हूँ थोड़ा सा, ये आपने कहीं पढ़ा होगा नाइन्थ टेंथ में कि अगर mod x less than a होता है तो जो एक्स है आपका वो ए और माइनस ए के बीच में होता है। सिमिलरली क्या कह सकते हो आप कि अगर आपका एक्स ग्रेटर देन ए होता है तो एक्स आपका greater than a and x आपका लेस देन माइनस ए होता है। नंबर लाइन पर अगर बात करें, ये आपका माइनस ए है, ये आपका प्लस ए है, तो यहाँ वाला एरिया और यहाँ का एरिया ये पूरा का पूरा आपका किसको शो करेगा, modulus x greater than a को। और यहाँ पर नंबर लाइन की बात करें तो इस इंटरवल के बीच के ओपन इंटरवल ले रहा हूँ क्योंकि यहाँ इक्वालिटी दोनों में ही नहीं है। अगर यहाँ इक्वालिटी का साइन होता तो हम यहाँ क्लोज इंटरवल ले लेते और यहाँ पर भी इन दोनों जगह पर भी क्या आ जाता, इक्वल का साइन आ जाता। ठीक है, तो अब रिकॉल कर लिया तो यहाँ से हमें क्या बेनिफिट मिलेगा, तो बेनिफिट हमें ये मिलेगा कि मैंने जो ये दोनों चीज़ें लिखी है इसको आप नेबरहुड की फॉर्म में लिख सकते हो। कैसे, एक्स माइनस ए का मोड लेस देन है डेल्टा से, यानी कि x minus a less than delta and greater than minus delta, यानी कि एक्स जो है ए प्लस डेल्टा और ए माइनस डेल्टा के बीच में होगा, यानी कि एक्स जो है वो बिलोंग करता है a minus delta a plus delta के बीच में। तो इसी प्रकार से एफ ऑफ एक्स जो है सिमिलर वे में आपका क्या होगा, एल माइनस एप्साइलन और एल प्लस एप्साइलन के बीच में होगा। तो नई डेफिनेशन एक यहाँ से और बन गई, क्या बन गई कि फॉर एनी एप्साइलन, सेम तरीके से कुछ इसके एग्जाम्पल करेंगे एकदम क्लियर हो जाएगा, एक परसेंट डाउट नहीं रहने देंगे इसमें अपने। For any epsilon there exist delta such that, such that कि अगर एफ ऑफ एक्स आपका such that f of x इसमें बिलोंग करेगा इंटरवल में, कब, Whenever whenever x belongs to a sorry a minus delta and a plus delta. All right, so एक आपकी डेफिनेशन जो है यहाँ से ये भी बन जाती है। तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई डाउट होना चाहिए किसी को, बिल्कुल एकदम क्लियर रहनी चाहिए ये चीज़ें कि क्या हम यहाँ पे बात कर रहे हैं और क्या बात नहीं कर रहे, कैसे ये एक्स और एफ ऑफ एक्स जो है अप्रोच कर रहे हैं ए को या एल को। अब ये डिलीटेड नेबरहुड वाला जो पॉइंट है ना, इस पर मैं थोड़ा सा और जाना चाहूँगा, ठीक है। क्यों जाना चाहूँगा, उसका रीज़न है हमारे पास कि हम पहले क्या करेंगे, एक एग्जाम्पल लेंगे। क्या करेंगे, एक एग्जाम्पल लेंगे, उसके थ्रू समझने की कोशिश करेंगे। तो मोस्ट फेमस एग्जाम्पल हर बुक में, हर आपकी जो भी बुक्स होती होंगी स्कूल में, कॉलेजेस में, हर जगह आपको ये एक एग्जाम्पल हमेशा मिलता है। बहुत ही बेसिक एग्जाम्पल है समझने के लिए एक बार नेबरहुड को at least. X square minus nine upon x minus three, ठीक है, ये हमारा एक फंक्शन है। तो हमें क्या करना है इसमें, limit f of x x tending to three equal to six, कैसे होगा ये हमें बताना है, ठीक है। अब इसमें हम बात करेंगे कि डिलीटेड नेबरहुड वाली ऐसी क्या बात है भाई जो वहाँ पर हमने उसको हाईलाइट करा और डेफिनेशन में ये नेबरहुड, डिलीटेड नेबरहुड, ये क्या चक्कर है जो हम बात कर रहे हैं। तो देखो limit की हमें ज़रूरत क्यों पड़ रही है, फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये समझना पड़ेगा। ये हमारा एक फंक्शन है, हमें उसकी limit फाइंड करनी है इस पर। अगर मान लो आपको कोई बोले कि एफ टू की वैल्यू बताओ, तो सिंपली आप क्या करोगे, फंक्शन में एक्स के प्लेस पर टू पुट कर दोगे, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, four minus nine minus five upon minus one, that is plus five. All right, ये आपका आ गया। अगर कोई आपसे पूछे एफ ऑफ ज़ीरो बताओ, तो एफ ऑफ ज़ीरो क्या हो जाएगा आपका, minus nine minus three. I think इसमें दिक्कत आ रही है थोड़ी वापिस, हम्म, इक्वल प्लस थ्री, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, यहाँ से प्लस थ्री आ गया, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, यहाँ इन पॉइंट्स के ऊपर हम डायरेक्टली वैल्यू जो है फंक्शन की वो फाइंड कर सकते हैं। बट, बट अगर आपको बोले कि थ्री पर, थ्री पर क्या निकाल के बताओ, थ्री पर आप निकाल के बताओ फंक्शन की वैल्यू, तब क्या होगा, ठीक है, इसे भी देखते हैं तब क्या होगा। तो एफ ऑफ थ्री पर जब आप निकालने जाओगे वैल्यू तो क्या करोगे, थ्री का square minus nine upon three minus three, तो nine minus nine zero upon zero, तो ये जो ज़ीरो अपॉन ज़ीरो होता है ये आपका क्या होता है, अनडिफाइंड टर्म होती है। क्या होती है, अनडिफाइंड टर्म होती है। अब क्योंकि ये अनडिफाइंड है तो हम कैसे बात कर सकते हैं इसकी, तो हम क्या चाहते हैं, थ्री पर अगर limit फाइंड करना चाहते हैं, ए हमारा क्या है, थ्री है, तो थ्री पर limit फाइंड करना चाहते हैं तो एक हमें नेबरहुड लेना है थ्री का जो डिलीटेड हो, यानी कि थ्री को इंक्लूड नहीं करेंगे, हम बात करेंगे three minus delta three plus delta की, हम वो सारे एक्स कलेक्ट करेंगे जो इसके बीच में हो, लेकिन थ्री उसमें नहीं होना चाहिए क्योंकि वो डिलीटेड नेबरहुड है। क्यों नहीं होना चाहिए थ्री, क्योंकि थ्री पर तो फंक्शन की वैल्यू ही नहीं मिलती हमें, ठीक है ना। तो कहने का मतलब यही है कि यहाँ पर एफ थ्री जो है वो एग्जिस्ट नहीं करता, एफ थ्री जो है एग्जिस्ट नहीं करता। So you will write it like does not exist, you can say this, okay, does not exist. Although we will use does not exist this term for only plus minus infinite, but right now we are getting undefined term, so we should write f3 is undefined, but starting में अभी ठीक है, does not exist भी आप लिख सकते हो, कोई ऐसा नहीं है इशू इसमें। बट मेन जो डिलीटेड नेबरहुड वाली बात है वो आपको यहाँ से क्लियर होनी चाहिए, ठीक है, कि why we are always talking about deleted neighbourhood, what is the importance of this deleted neighbourhood, ठीक है। सारा चक्कर इसी का है। अगर इसके बाहर किसी और पॉइंट की हम बात कर रहे हैं तो उस पर तो वैल्यू ऑलवेज देखो आप फाइंड कर ही सकते हो। जिस पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू निकालने के लिए हमें मुश्किल हो रही है उसी पर हम limit की बात कर रहे हैं। जब sequence में जाएंगे तब sequence के थ्रू limit पढ़ेंगे तब और ज़्यादा आपको क्लैरिफाई होगा, ठीक है। तो अभी के लिए इसकी limit कैसे निकालेंगे, मैं थोड़ा सा रिकॉल करवा देता हूँ। ट्वेल्थ में कैसे निकालते थे, L H L R H L. क्या मतलब होता है R H L L H L का? आर एच एल होती है आपकी right hand limit, all right. क्या होती है ये, राइट हैंड limit, और सिमिलर वे में ये क्या होती है आपकी लेफ्ट हैंड limit, ठीक है। तो इस एग्जाम्पल को मैं इस मेथड से करा देता हूँ। अगर आपके L H L R H L equal होते हैं तब आपकी फंक्शन की limit एग्जिस्ट करती है, आपको पता ही है ये बात। सो, हमें किस पर निकालनी है, यहाँ पर मैं दोबारा लिख देता हूँ फंक्शन को, ऊपर चला गया थोड़ा सा। फंक्शन हमारा क्या है, x square minus nine upon x minus three, ठीक है। और at x equals to three हमें क्या निकालनी है, इसकी limit, हमें क्या निकालनी है फंक्शन की limit, और बताना है एग्जिस्ट करती है या नहीं करती। उसने ऊपर बोला था कि सिक्स इक्वल में प्रूफ करो, तो प्रूफ करना है तो ऑब्वियसली एग्जिस्ट कर रही होगी। limit कब एग्जिस्ट करती है, एग्जिस्टेंस ऑफ limit.
एग्जिस्टेंस ऑफ limit क्या होता है, अगर आपका L H L equals to R H L आ जाए कोई फाइनाइट नंबर, ठीक है, फाइनाइटली इक्वल होने चाहिए, ऐसे नहीं कि दोनों प्लस माइनस इनफाइनाइट आ गए तो इक्वल हो गया, फाइनाइटली इक्वल होने चाहिए, तब हम बोलते हैं limit एग्जिस्ट करती है। तो फटाफट यहाँ पर आते हैं, limit किस पर निकालनी है फंक्शन की, थ्री पर, आर एच एल है तो थ्री में कुछ ऐड करेंगे थ्री प्लस। लिखने का तरीका देखो क्या रहेगा, limit h tending to zero f three plus h हो जाएगा। अब फंक्शन हमें दे रखा है तो limit, function f of three plus h की वैल्यू हम देख सकते हैं, जस्ट एक्स के प्लेस पे फंक्शन में क्या कर दो, थ्री प्लस एच पुट कर दो, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये थ्री से थ्री कैंसिल भी हो रहा है, तो ऊपर थ्री प्लस एच की होल स्क्वायर को ओपन कर लो, nine plus h square plus six minus nine upon में three plus h minus three. Similar way में यहाँ पर भी हम लिख सकते हैं, लेफ्ट हैंड limit है तो three negative, limit h tending to zero f three minus h. Okay, so limit h tending to zero and what is f of three minus h, replace x with 3 minus h in the given function. So it will be, इसके होल स्क्वायर को ओपन कर लो, 3 माइनस एच की whole square is equals to 9 plus h square minus 6h minus 9 upon 3 minus h minus 3. All right, so यहाँ से हमारे पास क्या आ गया, यहाँ से अब हमें पता चल रहा है जो चीज़ें कैंसिल हो रही हैं उन्हें मैं यहाँ से कैंसिल कर देता हूँ। मैं यहाँ ब्लू पेन नहीं यूज़ कर रहा हूँ, थोड़ा सा इसमें अलग से आपको हाईलाइट हो जाएगा कि क्या इसमें कैंसिल हुआ है क्या नहीं हुआ है। ओके, सो अगेन हमारी जो इंक है वो हम ले लेते हैं यहाँ पर। सो, अब यहाँ से क्या होगा, देखो क्या यहाँ पर रह गया हमारे पास, limit h tending to zero, ऊपर क्या है h square minus h, h common लेंगे, h minus six upon minus h, so h से h cancel, negative sign multiply कर दो तो ये हो जाएगा सिक्स माइनस एच, नीचे माइनस वन रह गया ना। सो limit को हटाएंगे तो एच के प्लेस पे ज़ीरो पुट कर दो तो क्या आ गया सिक्स। सिमिलरली यहाँ पर सोल्व कर लो, एक्चुअली मुझे ये सब इतना करवाने की ज़रूरत नहीं है बट ठीक है, एक क्वेश्चन आपकी प्रैक्टिस के लिए अच्छा है ये, ठीक है। सो एच से एच कैंसिल, limit हटाओगे एच के प्लेस पे ज़ीरो, क्या आ गया सिक्स। तो आर एच एल इक्वल आ गया एल एच एल के, that is f three plus is equals to f three minus is equals to six. So this will imply that limit of X tending to three f of x is equals to six. ये हमारा यहाँ पर प्रूफ हो गया, so hence proof. Okay, so ये हमारा यहाँ से प्रूफ हो गया क्वेश्चन। अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं आता इस टाइप से प्रूफ करना तो आपको आई थिंक ट्वेल्थ की बुक उठा लेनी चाहिए दोबारा और प्रैक्टिस करनी चाहिए। हम यहाँ पे इस टाइप से प्रूफ नहीं करेंगे, हम प्रूफ करेंगे now using epsilon delta definition, using epsilon delta definition. अब इसको प्रूफ करना है यूजिंग एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन, क्योंकि जब कभी limit एग्जिस्ट नहीं करती तब तो आप L H L equals not equals to R H L, L H L not equals to R H L करके आप बता दोगे कि limit does not exist, limit does not exist. But अगर limit एग्जिस्ट कर जाए तब आप कोशिश करो कि एप्सिलॉन डेल्टा ऑलवेज यूज़ करो। अब आगे हम कुछ ऐसे फंक्शन के एग्जाम्पल लेंगे जहाँ पर आप L H L R H L use ही नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो epsilon delta definition always useful है। तो मैं यहाँ डेफिनेशन दोबारा लिख देता हूँ क्योंकि मैंने आज इसी लेक्चर में बताई है, तो एक बार मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे फॉर एनी एप्सिलॉन डेफिनेशन क्या कहती है कि हर एप्सिलॉन के लिए आपको एक ऐसा डेल्टा ढूंढ के देना है सच दैट, और वो डेल्टा है जो एप्सिलॉन पे डिपेंडेंट होना चाहिए, इस टाइप से होना चाहिए कि एफ एक्स और एल के बीच का जो डिस्टेंस है वो क्या है, अगर एप्सिलॉन से कम है तो वो तभी कम होना चाहिए जब कभी आप एक्स माइनस ए को लेस देन लो डेल्टा से। So this was our epsilon delta definition. All right, so how we will use it, let us see. So let me again write what is our function. It is x square minus 9 upon x minus 3, and we want to find limit of f of x at x equals to 3, and जो limit है वो हमें एक्चुअली गिवन है, कितनी है, 6 है, ठीक है। तो इस एक्सप्रेशन को देखकर ही आप डायरेक्ट कंक्लूजन निकाल सकते हो कि ये आपका क्या है, एल है, ये आपका क्या है, ए है, ठीक है। एक्स तो एक्स है ही और एफ ऑफ एक्स भी एफ ऑफ एक्स ही है। एफ ऑफ एक्स की ऑलवेज वैल्यू हम इसमें पुट करेंगे। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, हम शुरू करेंगे, स्टार्ट देखो कैसे करना है। सॉल्यूशन, सॉल्यूशन क्या होगा, हम स्टार्टिंग करेंगे फॉर एनी एप्सिलॉन से कि कोई भी एप्सिलॉन हमने चूज़ कर लिया, हम नहीं जानते क्या है, तो मैं इसको आर्बिट्री एप्सिलॉन ही लेके चल रहा हूँ। फॉर एनी एप्सिलॉन हम कह रहे हैं कि हमें एक ऐसा डेल्टा मिलेगा, अब वो डेल्टा क्या होगा ये हमें बताना है, तो मैं यहाँ खाली स्पेस छोड़ देता हूँ, लास्ट में बताऊँगा डेल्टा क्या होगा, ठीक है। For any epsilon there exist delta such that, इस टाइप से मिलेगा, कैसे कि एफ ऑफ एक्स में से हमें क्या माइनस करना है, एल माइनस करना है, और इसे दिखाना है लेस देन एप्सिलॉन, तो लेस देन बाद में दिखाएंगे। लेके क्या चलना है, यहाँ मैं लिखता हूँ जो लेके चलना है, व्हेन एवर हमें लेके चलना है x minus a less than delta, यानी कि एक्स जो है उसकी जगह एक्स ही लिखेंगे, ए जो है उसकी जगह क्या लिखेंगे यहाँ पर हम, थ्री। तो ए की जगह मैंने लिख दिया थ्री, क्योंकि थ्री पर हमें चेक करनी है limit. सो हम लेके क्या चल रहे हैं, x minus three less than delta, और हमें दिखाना क्या है, यहाँ पर मैं साइड में लिख देता हूँ हमारा क्लेम क्या है। क्लेम हमारा है f of x minus L यानी कि सिक्स को लेस देन दिखाना एप्साइलन से। So f of x minus L जो है वो मेरा किसके इक्वल होगा, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू रखते हैं x square minus nine upon x minus three, L की वैल्यू रखते हैं सिक्स। इसको मुझे लेस देन एप्साइलन दिखाना है इसको यूज़ करते हुए, और मुझे बताना है कि ये डेल्टा क्या होना चाहिए एप्साइलन की टर्म्स में, ठीक है। तो हमारी कोशिश हमेशा ये रहेगी कि अंदर वाली टर्म को हम इस टर्म के अंदर चेंज कर पाएँ और इस डेल्टा का यूज़ कर पाएँ, that's it. So x square minus nine को आप क्या लिख सकते हो, x plus three into x minus three upon में क्या है एक्स माइनस थ्री माइनस में क्या है six. So it is equals to x plus three minus six, ठीक है। तो इसमें ऐसा कुछ ज़्यादा है नहीं समझाने का, ग्रेजुएशन के आप स्टूडेंट होगे, I hope so. So it is equals to x minus three and x minus three जो है वो आप लेके चल रहे हो किससे लेस देन, डेल्टा से लेस देन। तो ये आपका लेस हो गया किससे, डेल्टा से। अब हमें तो दिखाना था किससे लेस है ये, एप्साइलन से, but for given epsilon, for given epsilon आप डेल्टा कुछ भी चूज कर सकते हो एप्साइलन की टर्म्स में। तो आप डेल्टा को इक्वल किसके ले लो, एप्साइलन के। तो ये आपका लेस किससे हो जाएगा, एप्साइलन से। तो आपने दिखा क्या दिया कि आपका जो f of x minus L है वो लेस देन एप्साइलन है, और आपने यूज़ क्या किया, यूज़ आपने ये किया x minus a less than delta, जो कि आपका था x minus three less than delta, और यहाँ पर आपने दिखा दिया f of x minus six जो है वो लेस देन एप्साइलन है। तो यहाँ से प्रूफ हो गया ना। प्रूफ क्या होगा, इस एक्सप्रेशन को क्या लिखते थे हम स्टार्टिंग में, डेफिनेशन में बताया था इस टाइप से। तो इसकी limit क्या आएगी, सिक्स। सो हेंस प्रूफ्ड। तो इतना ईजी है। तो यहाँ पर जो स्पेस हमने छोड़ा है कि डेल्टा को हमें क्या लेना है एप्साइलन की टर्म्स में, तो डेल्टा को हमें कुछ नहीं, बस एप्साइलन ही चूज़ करना है। अब कोई आपको एप्साइलन अगर दे दे zero point nine nine nine, तो आप उसे कह दो कि भाई साहब जो डेल्टा है वो भी आपका क्या होगा, पॉइंट नाइन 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 होगा। इन दोनों के साथ आप ये चीज़ ऑलवेज कर सकते हो। सो ये हमारा यहाँ तक था। नेक्स्ट लेक्चर में कुछ और अच्छे अच्छे एग्जाम्पल देखेंगे और उन सभी को एप्साइलन डेल्टा से प्रूव करने की कोशिश करेंगे, और आप उन्हें प्रूव करना L H L R H L से भी, ठीक है। वो मैं नहीं कराऊंगा, मैं एप्साइलन डेल्टा बताऊंगा। सो, अगर लेक्चर पसंद आए तो thank you very much. Video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मुस्कुराते रहिए।